नमस्कार मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। आपसे आग्रह और निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे इस चैनल पर हर दिन मेरे नए उपाय के वीडियोस डाले जाते हैं। उनके टाइमली अपडेट के लिए घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय या शास्त्रीय जानकारी आपसे छूट ना जाए। धन्यवाद।
नमस्कार, मैं हूं वैभव नाथ शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel वैभवन। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे 4 अक्टूबर के पंचांग, राशिफल और महा उपाय के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंचांग की। विक्रम संवत 2077 मास चल रहा है, आश्विन का अधिक मास है। तिथि कृष्ण पक्ष की द्वितीया की तिथि है, रविवार का दिन है, नक्षत्र है अश्विनी, योग है हर्षण और करण है गर। <clears throat> तो ये तो बात रही आज के पंचांग की। अब चर्चा करते हैं राशिफल की। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वाले जातक लोगों के लिए कार्यक्षेत्र में तनाव के चलते आप अपने परिवार को आज समय न दे पाएं, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखती है। ओम शूर्पकर्णाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और परिश्रम से, मेहनत से आप पीछे न हटें। वृषभ राशि, वृषभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप फिजूल खर्ची से बचें। काफी दिन से जो आप सपना देख रहे थे उसे पूरा करने का आज आपको एक अवसर मिल सकता है। ओम शुद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और ज़्यादा बोलने से आपको आज बचना चाहिए। मिथुन राशि, मिथुन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज काम करते समय एक साथ बहुत सारी भूमिकाएं, बहुत सारी जिम्मेदारियां आपको निभानी पड़ सकती हैं। ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। मानसिक थकान और उदासीनता को आप अपने ऊपर हावी ना होने दें। कर्क राशि, कर्क राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप किसी नई नौकरी के बारे में विचार बना सकते हैं। ओम शाश्वताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और यात्रा करने से आप बचें। सिंह राशि, सिंह राशि वाले जातक लोगों के लिए बहुत दिनों से जो परेशानी आज आप सह रहे थे उसके खिलाफ आज आप मोर्चा बुलंद करें, आवाज़ उठाएं, ऐसी स्थिति आपके लिए दिखती है। ओम शांताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और क्रोध करने से आप बचें। कन्या राशि, कन्या राशि वाले जातक लोगों के लिए अगर आप कोई नया कार्य व्यापार आरंभ करना चाहते हैं तो आज का दिन आपके लिए ग्रहयोग जो है वो बहुत आपके पक्ष में बनता है। ओम शक्ति संयुक्ताय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और निवेश से आपको बचना होगा। <clears throat> तुला राशि, तुला राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप कोई पुराना व्यक्ति, आपका कोई जानकार, कोई परिचित व्यक्ति जो है वो आपको मुसीबत में डाल दे, किसी परेशानी से जुड़ा हुआ कोई आ, काम कर दे, ऐसी स्थिति आपके लिए बनती है, तो आपको थोड़ा आज सचेत रहना चाहिए। ओम वीत भयाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और झूठ बोलने से आप बचें। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपको कुछ बड़े और कठोर निर्णय निर्णय करने पड़ सकते हैं। ओम विबुधेश्वराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी का दिल दुखाने से आप बचें। धनुराशि, धनुराशि वाले जातक लोगों के लिए कोई पुराना रिश्ता आपकी जिंदगी में दोबारा वापस आ सकता है। ओम विनायकाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। बड़े वादे, बड़े कमिटमेंट करने से आपको बचना होगा। मकर राशि, अपने नज़दीकी लोगों से आज दूरी मिटाने का दिन है। ओम विघ्न राजाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और पार्टनर से झगड़ा या वाद विवाद आप बिल्कुल न बढ़ाएं। कुंभ राशि, कुंभ राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आप काफ़ी व्यस्त हो सकते हैं। अपने किसी दोस्त से कुछ विशेष आर्थिक सहायता आपको लेनी पड़ सकती है। शनि वज्र पंजर कवचम का पाठ करें और जल्दीबाजी में कोई काम न करें।
मीन राशि। मीन राशि वाले जातक लोगों के लिए आज आपके प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। ओम स्वयं सिद्धाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और किसी की निंदा करने से आप बचें। तो दोस्तों, ये तो बात रही आज के 12 राशि की। हम लोगों ने जाना ग्रह नक्षत्र की स्थितियां क्या कहती हैं और दिन को शुभ बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अब हम लोग बात करेंगे आज के महा उपाय की, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा अंग फड़के तो क्या होता है। आज हम लोग इस बारे में जानेंगे कि अगर कोई, अक्सर लोग हमसे पूछते हैं कि आज हमारी दाहिनी भुजा भड़क रही है, बाईं आंख फड़क रही है, तो इसका क्या प्रभाव होता है। तो आज हम लोग यही जानने वाले हैं कि अगर आपका कोई अंग फड़क रहा है तो आपके साथ भविष्य में क्या होने वाला है। आज बदलते वातावरण के साथ हम जितना आधुनिक होते जा रहे हैं उतना ही ज़्यादा हम अपने भविष्य के जान को जानने के लिए भी आतुर रहने लगे हैं। ये सर्वविदित है कि ज्योतिष शास्त्र का संबंध प्राचीन कालीन वेदों से है, परंतु इसका यह तात्पर्य नहीं है कि ज्योतिष शास्त्र केवल एक ग्रंथ मात्र है, अपितु यह एक पूर्ण विज्ञान है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार अंगों के फड़कने का संबंध भी भविष्य में होने वाले शुभ अशुभ परिणामों की सूचना देता है। मनुष्य का शरीर अन्य प्राणियों की तुलना में काफ़ी संवेदनशील होता है। यही कारण है कि भविष्य में होने वाली घटनाओं के प्रति हमारा शरीर पहले ही हमें अंगित कर देता है, आशंका व्यक्त कर देता है। किसी जातक का कौन सा अंग फड़क रहा है, उसका क्या अर्थ है। शरीर के विभिन्न हिस्सों का फड़कना भी भविष्य में होने वाली घटनाओं से हमें अवगत कराने का एक बहुत ही सशक्त माध्यम है। समुद्र शास्त्र के अंतर्गत कौन सा अंग फड़कने से भविष्य में आपके साथ क्या हो सकता है, इसके बारे में विस्तृत वर्णन प्राप्त होता है। शरीर का जो भी अंग फड़के वह भविष्य में घटित होने वाली एक निश्चित अच्छी या बुरी घटना के बारे में संकेत देता है। इस विद्या को हम पूरी तरीके से नकार नहीं सकते, क्योंकि अंग फड़कने और उसके लक्षण प्रभाव जो हमारे धर्म शास्त्रों में वर्णित हैं वह आए दिन हम लोग अपने जीवन में अनुभव करते हैं। तो सबसे पहली बात, समुद्र शास्त्र के अनुसार जिस व्यक्ति की ठोड़ी फड़कती है उसे स्त्री सुख मिलता है और साथ ही उसे धन प्राप्त होने की, धन लाभ होने की संभावना भी बनी रहती है। सिर के अलग अलग हिस्सों के फड़कने का भिन्न भिन्न अर्थ होता है। जैसे मस्तिष्क फड़कने का संबंध जो है वो भौतिक सुखों की प्राप्ति से होता है। कनपटी फड़कने से इच्छाएं पूरी होती हैं। दाहिनी आंख और भौं के फड़कने से हर प्रकार की इच्छाएं पूरी होती हैं। बाईं आंख और भौं फड़कने से शुभ समाचार प्राप्त होता है। यदि लगातार दाहिनी पलक फड़फड़ाए तो शारीरिक कष्ट प्राप्त हो, ऐसा अर्थ समझना चाहिए। दोनों गाल यदि एक साथ फड़के तो धन की प्राप्ति होती है। यदि होंठ फड़फड़ाए तो हितैषी का आगमन होता है। मुंह का फड़कना पुत्र की ओर से शुभ समाचार प्राप्त होने का सूचक होता है। दाहिनी ओर का कंधा फड़के तो धन संपदा प्राप्त होती है और बाईं ओर का कंधा फड़के तो सफलता मिलती है। और यदि दोनों कंधे एक साथ फड़के तो झगड़े की संभावना ऐसे में बढ़ जाती है।
हथेली में यदि फड़फड़ाहट हो तो व्यक्ति किसी विपदा में फंस जाता है। हाथों की उंगलियां फड़के तो मित्र से मिलना होता है। दाईं ओर की अगर भुजा फड़के तो धन और यश तथा बाईं ओर की अगर भुजा फड़के तो खोई वस्तु मिल जाए, ऐसा इसका अर्थ समझना चाहिए। दाहिनी ओर की कोहनी फड़के तो झगड़ा होता है और बाईं ओर की कोहनी फड़के तो धन की प्राप्ति होती है। पीठ फड़के तो विपदा में फंसने की संभावना रहती है और दाहिनी ओर की अगर बगल फड़के, अंडर आर्म्स फड़के तो नेत्रों का रोग होता है। पसलियां फड़के तो विपदा व्यक्ति के ऊपर आती है, ऐसा इसका अर्थ समझना चाहिए। छाती में फड़फड़ाहट मित्रों से मिलने का सूचक होती है। हृदय के ऊपर का भाग अगर फड़कता है तो झगड़ा होने की संभावना होती है। नितंबों के फड़ फड़कने से प्रसिद्धि और सुख की प्राप्ति होती है। दाहिनी ओर की जांघ फड़के तो अपमान होता है। बाईं ओर की अगर जांघ फड़कती है तो धन लाभ होता है और गुप्तांग अगर फटके फड़के तो दूर की यात्रा पर जाना आपको पड़ सकता है। दाहिने पैरों का तलवा अगर फड़के तो कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है और बाईं ओर का अगर तलवा फड़कता है पैर का तो निश्चित रूप से यात्रा पर जाना हो, ऐसा आपको अर्थ समझना चाहिए। नीचे का होंठ फड़के तो आपको किसी विपरीत लिंग से पैसा मिलने वाला है। दाहिनी हथेली फड़कने से धन मिलता है। दाहिनी हाथ की दाहिना हाथ फड़कने से लक्ष्मी, मान सम्मान और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होती है। दाहिना पैर की पिंडली अगर फड़के तो अचानक धन लाभ मिलता है। दाहिनी आंख का कोना फड़के तो पैसे के साथ साथ शुभ समाचार मिलता है। कमर का दाहिना हिस्सा, दाहिना गाल, दाहिना कंधा फड़कने से धन मिलता है। सिर के दाहिनी ओर के हिस्से में फड़कन अगर होती है तो यह शुभ समाचार दायक होता है। आपको धन किसी राज सम्मान, नौकरी में पदोन्नति, किसी प्रतियोगिता में पुरस्कार, लॉटरी में जीत, भूमि का लाभ या इस तरीके के किसी तरीके का कोई लाभ आपको प्राप्त हो सकता है। संपूर्ण मूछों में अगर फड़कन हो तो इससे धन धान्य का योग बनता है। अगर आपकी मूछ का दायां हिस्सा फड़कता है तो यह शुभ संकेत है। बाईं मूछ फड़कती है तो आपका किसी के साथ बहस या वाद विवाद झगड़ा भी हो सकता है। आपके सिर का पिछला हिस्सा फड़कता है तो समझ लीजिए कि आपका विदेश जाने का योग बन रहा है और वहां आपको धन की भी प्राप्ति होने वाली है। सिर के अगले हिस्से में फड़कन हो रही हो तो यह स्थिति स्वदेश या परदेश दोनों में ही धन मान की प्राप्ति का कारण बनता है। अगर गला फड़कता हो तो मान सम्मान में वृद्धि होती है, समाज में प्रसिद्धि मिलती है, सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं। माथा फड़कता हो तो ये बहुत ही शुभ शगुन है। माथा फड़कने पर व्यक्ति को भूमि भवन संबंधी लाभ मिलने की संभावना और मजबूत हो जाती है। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि शास्त्र से संबंधित बातें, ज्ञान की बातें जो आपको मेरे यूट्यूब चैनल से प्राप्त होती हैं, ये निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर ज़रूर करें और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करिए। इसी शुभकामना के साथ कि आपका दिन शुभ हो। मुझे आज्ञा दीजिए और देखते रहिए मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। नमो नारायण।
हर हर महादेव मित्रों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन। मेरे चमत्कारी उपाय, ज्योतिष, वास्तु, तंत्र मंत्र, दैनिक राशिफल, व्रत त्योहार, वैदिक पूजा पाठ के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे कोई भी उपाय आपसे मिस ना हो जाए। परेशान बिल्कुल भी ना हो, जीवन में यदि समस्याएं हैं तो शास्त्रों में उसका समाधान भी है। यदि आप अपनी किसी भी व्यक्तिगत समस्या के लिए मुझसे परामर्श और समाधान चाहते हैं, यानी आप अपनी किसी भी पर्सनल प्रॉब्लम के लिए मुझसे कंसल्टेशन और रेमेडीज चाहते हैं, तो उसके दो तरीके हैं। टेलीफोनिक कंसल्टेशन, फ़ोन पे बात करना, और दूसरा फेस टू फेस यानी पर्सनल मीटिंग के करना। आप हमें फ़ोन के माध्यम से, ईमेल और WatsApp के माध्यम से अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। हमारा नंबर है triple nine zero seven two four one three one. आपको दो नंबर दे रहा हूँ, इन दोनों नंबर पे WatsApp अवेलेबल है, आप WatsApp करें। Nine eight one eight three double zero one four six ये हमारे ऑफिस का दूसरा नंबर है। अगर आप हमें ईमेल करना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी नोट कर लीजिए, S H A R M A dot Vaibhava V A I B H A V A at the rate Gmail dot com पर। इस पर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। मित्रों, आजकल फ़ोन कॉल्स बहुत ज़्यादा हैं और मुझे भी मालूम है आप लोग कॉल करते हैं, फ़ोन रिसीव नहीं होता तो आप भी निराश होते हैं। ऐसे में ईमेल और WatsApp करना सबसे बेहतर तरीका है। धन्यवाद।